हेलो स्टुडन्ट, गुड बर्निंग, आई विल टीच यू हिंदी, आज हम पड़ेंगे हिंदी देखो, हमने आगे क्या पड़ा? स्वार तो आज हम सब फीच से एक बार स्वार को हम एक बार त्रीड करेंगे देखो, आ से अनान, आ से नाम, इसे इमली, बड़ी से इक उ से उलू, उ से उन, रू से रूसी, ए से एडी, ए से एना, ओ से उखली, आउ से आरात, आम से अंगूर अहा, माने, कुछ नहीं, ये क्या हुआ? स्वार हुआ अब हम आगे क्या पड़ेंगे? ब्यांजान ब्यांजान का आँटक पड़ेंगे? कासे घव देखो, ये क्या है? कासे कबुतर, कासे कमल ये कमल का रख कौन से कलर का है? तो पिंक, दिख रहा है पिंक और जो उसकी डाली है, वो कौन से कलर की लग रहे है? ग्रे फिर ये कासे कबुतर, काबुतर कौन से कलर का है? ग्रे कलर का फिर उसकी चोंच है, फिर उसके दो पैर है, वो कहाँ अब कहाँ फ्लाइ करता है? आकाश में, तो ये क्या हुआ? कासे कबुतर, कासे कमल चलो, अब हम लिखेंगे, कासे कबुतर, कासे कर्गोस, गासे गणपती, गासे घार कासे कमुतर, कासे कर्गोस, गासे गणपती, गासे घार अब आपको लाइन में कैसे लिखना है? देखो कासे कमाल, कासे कमाल, कासे कमाल खास से खर्गोज खास से खर्गोज खास से खर्गोज गास से गणपती गास से गणपती गास से गणपती गोसे कर, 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 गोसे कर कर से कमार, कर से खरगोश, कर से घरपती, कर से घर, घर होता है ना, चाहँ हम रहते हैं उसको क्या बोलते हैं, कर, इंग्रिक्ष में क्या बोलते हैं उसको, खाओश, देखो एक बाद, कोसे खबुतर, कोसे कमल, कोसे खबुतर, कोसे कमल, देखो इहां पर पूरे आपको ट्रेस करना हैं, कोसे कमल, कोसे कमोश, अब ये क्या हुआ, ये क्या है, खोसे खर्गोष, खोसे खर्गोष, खर्गोष कितना दोड़ता है, दोड़ता है और वो कहां रहता है, वो जो होता है ना पील बोलते है, उसमें लेता है ना खर्गोष, कैसे देता है, कैसे खाता है, उसको क्या पसंदे जादा, के, ये क्या यह बी आको तो खसे खरगोस में जो ये डोट डोट दी है ना छोटे, छोटे छोटे उसके उपर क्या करना है, धीरे धीरे प्रेस करना है, तो आपको आजाएगा खसे खरगोस लिखना, तो ये पूरा आपको लिखना है, फिर ये क्या है, एक्टिविटी, रंडुडु भरो, तो ये खस को से खर खोौष कुंसे कलर का आपने देखा है, वाइव माइव होती हैं, प्लैड, वाइव कितने होती हैं, फोर चार होती है, को आपकोई अप्टिलिटीपे क्या करना है lira कलर करना है क्या करना है? कलर देखो वापीस वन्स अगें कासे कभूतर कासे कमल ये पूरा आपको लिखना है फिर ये क्या है एक्तिविटी? कासे कभूतर उसके पैर कैसे है? दो पैर है ना उसके नाखुन जेसे अमारे जिन आको नोते न बड़े बड़े ऐसे उसके पैर होते वो कहा रहता है पैड़ पेर आकास में उगरता हीता है हीता है ना उसका गोसला भी वो बनाता है ना तो खोसे कभुदार पे आपको रंग बरना है यह क्या हुए? एक्टिविटी खोसे कभुदार खोसे कमल यह क्या है? खोसे खरबोश खोसे खरबुजा यह आपको पूरा लिखना है फिर एक्टिविटी में अबुमेनिस बोता है ना को इसमें भी आपको क्या करना है? रंग बरना है, रंग यानि कलर क्रेंस कलर, पेंसील कलर, कुछ भी आप करशकते हो, पर अच्छा करना यह लाइन के बार जाना नहीं चाहिए बोलो को से कमल, को से कबुतर, को से खर, को से खरगोस, को से खरगुजा अब यह क्या आया, ड से गमला, ग से गमला, ग से गदा, ग से गमला आपके घर में, ममी गार्डन में या बार, हमारी जो हमारा दोर होता है, उसके बार ममी रखती है फिर हम लोग हमारे ड्रॉइंग रूम में जहां हम टीवी देखते हैं उसको क्या बोलते हैं ड्रॉइंग रूम तो उसके बाजी में होता है ना उसको क्या बोलते हैं इंगलिश में वास और ये हिंदी में उसको गमला बोलते हैं तो गसे गंला, गसे गढधा, तो यह गंला है तो उनका जो बास है वो नीचे का पोट कोण से कलर का है तो वाइट है, फिर वो कॉफी ब्राउन कलर का है फिर जो पतिया है क्मसे किके है जुटे छुटा तरह होता है, जिर में लिएक कफ३टें अवेक क्मसे की क्मकिलागा डूला होता है, फिर फिर कोड़ से कल्ञ गलागा होता है, उसके काला विऑएक यूलो की फूल तो क्या बोलते हैं गसे गमला, गसे गमला, गसे गधा, आपने गधे को देखा हैं गधा यानी डॉंकी, हम बोलते हैं ना, हम जो डॉमेस्टिक अनिमस में क्या बोलते हैं गसे गधा, गधा होता हैं ना, देखो, क्या बता हैं, अभी वो नीचे धास है ना, उसको खा रहा है तो ग से गमला, ग से गधा, तो यह देखो, आपको यह छोटे-छोटे डॉट दिख रहा है ना, उसके उपर आपको दीरे-दीरे जो लिखना हैं और पूरा खिला करना है, फिर यह देखो, एक्टिविटी आई, क्या आई, एक्टिविटी, चीतर देखकर उसके नाम का पहला अपशहर लिखें, तो यह क्या है ग से गमला, ग से कबुतार, ख से खरगोश, ग से गधा, ग से कमल, Once again ये क्या हुआ? ये क्या हुआ? गोसे गमला गोसे गढ़ा गोसे गमला अब क्या है? गोसे गड़ी और गढ़ से गड़ देखो गढ़ से गड़ी गढ़ से गड़ जो गड़ी हम हाथ में भी बेंगते हैं ना फिर हमारे हाउश में घर में भी मम्मी लगाती है ना मम्मी पापा दो-दो लगाती है ना एक ड्रॉइंग रूम में होता है कीचन में होता है कि भाई हमको स्कूल कप चाहना है तो भी बोले 8 o'clock तो 8 o'clock हम किसे हिसाब से आते हैं घड़ी की हिसाब से तो घड़ी, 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 तो ये घड़ी से घड़ी है तो घड़ी का color कौन सा है अंदर है जो वो numbers कौन से color का है black color का और जो दो है वो line वो कौन से color की है तो वो है black color की और जो line bar model है वो कौन से color की है black तो घसे घड़ी घसे घर यानि house हम रहते ना उसको क्या बोलते है house तो house के बार यह क्या लग आई यह garden बनाया हुआ है देखो है ना फिर वो कौन से color का है red color का फिर बार जो cool हुए है कॉन से कलर का है white फिर जो window यानि भाकरी तो वह कॉनसे कलर की है yellow and blue फिर देखो यह उसके उपर क्या है sun सन आता है ना सन्या नी शूरिय शूरिय आता है ना सुब्बे आता है ना वो कौन से खलर का होता है जब पहले होता है तो यलो कलर का फिर धीरे धीरे कैसे हो जाता है वो और अरेंज कलर का तो घर से घरी घर से घर घर से घरी जो हमको समय का सदुप्योग बताता है इसको व्य आपको ये पूरा अच्छी तरह से लिखना है अब देखो एक्टिविटी चित्र को उनके नाम के पहले एक्सर से मिला ये तो ये देखो मैं आपको सब PDF फाइल बेजूंगी उसमें आप देखना और फिर अच्छी राइटिम में लिखना चलो वन सगें कासे कबुतर कासे कमल ये पूरा आपको फिलप करना है अच्छी तरह से ये एक्टिविटी में रंग बरो इसमें आपको कलर करना है क्रेयोन स्या तो पैंसिल गलर खासे खरगोस, खासे खरगुजा ये भी आपको अच्छी तरह से लिखना है और ये एक्टिविटी में भी रंग बरो तो खासे खरगोस करना है अब ये क्या है गोसे गमला और गोसे घठा तो ये भी आपको लिखना है और ये एक्टिविटी में चित्र देखकर उसके नाम का पहला अक्षर लिखे गोसे गमला, कोसे कमुतर, कोसे खरगोस, गोसे घठा और कोसे कमल गोसे खड़ी, गोसे घर तो ये भी आपको अच्छी तरह से लिखना है अच्छी राइटी में लिखना एक्टिविटी चित्रों को उनके नाम के पहले अक्षर से मिला ये गोसे गड़ी, गोसे कर, गोसे घड़ी, गोसे गमला, कोसे कबूतर, कोसे खरगोस, ये मैंने आपको 3-4 बार सिखाया तो मैं आपको PDF फाइल बेजुगी, वो आपको अच्छी तरह से नॉटबुक में और ये हिंदी वाली वर्भुक में आपको लिखना है देखो, अब बन सगेर में सिखाते हूँ, बोलो मेरे साथ, कोसे कमान, कोसे कमान, कोसे करगोस, कोसे करभुचा, गोसे गरपती, गोसे गमला, गोसे गमला, गोसे गमला, गोसे गड़ा, गोसे गर, गोसे गरी आपको समझाया यह क्या हुआ है व्यंजन कसे कमल, खसे खरगोस, गसे कमला, गसे गर यह आपको अच्छी तरह से नौटबूक में और वर्कबूक में लिखना है ओके बाबाई